Hello, welcome to this video tutorial. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे विजुअल बेसिक में Modules को कैसे रीनेम करते हैं। तो देखिए, एक टेक्स्ट डेटा हमने यहाँ पे लिखा हुआ है और इसको इटैलिक करने के लिए हमने एक macro बनाया हुआ है। डेवलपर टैब में गए और विजुअल बेसिक पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए हमारा macro शो हो रहा है। तो देखिए, हमने जिस Module पे अपना macro लिखा हुआ है वो Module है Module 1। इसी तरीके से हमने और भी macro बनाए हुए हैं, लेकिन हमने यहाँ पे इन मैक्रोज को रीनेम किया हुआ है। यहाँ पे इस macro को अभी हमने रीनेम नहीं किया। तो मैक्रोज को रीनेम करने के लिए <clears throat> हमको सबसे पहले प्रॉपर्टीज़ विंडो की ज़रूरत होती है। प्रॉपर्टी विंडो आपकी यहाँ पे शो हो रही है। कई बार आपकी प्रॉपर्टीज़ विंडो यहाँ पे शो नहीं होती है, तो हम क्या करते हैं, व्यू टैब में जाएंगे और व्यू टैब में यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ विंडो शो हो रही है और यहाँ पे आप देखिए F4 कीबोर्ड शॉर्टकट भी शो हो रहा है। आप इसकी मदद से भी प्रॉपर्टीज़ विंडो को ओपन कर सकते हैं। अभी हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा प्रॉपर्टीज़ विंडो यहाँ पे ओपन हो गई। इस Module का नाम हम अपने macro के ऊपर रख देंगे, जो macro हमने बनाया है उसके नाम से। यहाँ पे देखिए इसका नाम कॉपी करके पेस्ट यहाँ पे कर देंगे और एंटर मार देंगे। एंटर मारने से <clears throat> जैसे ही आप एंटर मारोगे आपके सब जगह जो Module के नाम Module 1 Module 1 आपके थे ऑटोमेटिकली सारे चेंज हो गए जो आपके macro का नाम था। ठीक है, कभी भी आपको फ्यूचर में इस macro की ज़रूरत पड़ेगी तो आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये शो हो रहा है। <clears throat> देखिए इटैलिक फ़ॉन्ट करके आपको पता चल जाएगा कि इटैलिक फ़ॉन्ट के लिए जो macro बना हुआ था इस Module के अंदर है। तो एक छोटा सा वीडियो था कि Modules को कैसे विजुअल बेसिक में रीनेम करते हैं और उसके फ़ायदे क्या-क्या हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली बार किसी दूसरे वीडियो में। Thanks for watching.